हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आपको बताऊंगा हाउ टू जॉइन अ मर्चेंड नेवी इन इंडिया मर्चेंड नेवी बेसिकली एक प्राइवेट सिपिंग सेक्टर है यह इंटरनेशनल इंपोर्ड एक्सपोर्ड का बैकबॉन माना जाता है कारगो और पैसेंडर को एक कंट्री से दुसरे कंट्री ले जाते है मर्चेंड ने वी एक रियली ग्लैमरेज जॉब है यह आपको कम उमर में रॉयल लाइफटाल जिने का मोका देगा इस फिल्ड में भहुत सारा पैसा है आपको ट्रेनी लेवल पे भी भहुत ज्यादा सेलरी मिल सकती है आपको नए नए देश गुमने का मोका मिलेगा अगर आप ट्रैवल करने में रूची रखते है तो यह फिल्ड आपके लिए बना है अलग अलग नैशनलिटी के लोग मिलते है तो चलो देखते हैं हाउ टू जॉइन अम मर्चेंड ने भी आप 10th के बाद 12 के बाद और B.E.B.T.E. करने के बाद भी मर्चेंड ने भी जॉइन कर सकते है आपको 10th के बाद GP रेटिंग को जॉइन कर सकते है इसके लिए आपको 10th में 50% और English में 50% मार्च होने चाहिए आपकी एज 17.5 से 25 के बीच में होनी चाहिए यह 6 मंद का कोर्स होता है इसके इसमें आपको Basic Machinery of Ship, Firefighting, Survival Technics और Basic कामों की ट्रेनिंग दी जाती है इसके बाद आप Engine और DEC दोनों में से एक साइड जॉइन कर सकते हैं DEC साइड में आप OS के रैंक पे जॉइन कर सकते होए और Engine में Wiper और Trini Euler के रैंक में जॉइन कर सकते हैं इसमें आपको 10 से 18 हजार के salary मिल सकती है जो बाद में experience के साथ बढ़ जाती है आप 12 के बाद B.A.C. Nautical Science का course जॉइन कर सकते हैं इसके लिए आपको PCM group में 50% marks होने चाहिए और 10 और 12 में English में 50% marks होने चाहिए आपकी age 18 से 25 के बीच होनी चाहिए ये 3 साल का course होता है और इसके बाद आप deck cadet और trainee officer जुनियर officer के rank में जॉइन कर सकते हैं और बाद में promotion से आप captain के rank तक post सकते हैं और आप engineering के बाद graduate marine engineering का course कर सकते हैं अगर आपने mechanical engineering और naval architecture engineering की है तो आप GME course जॉइन कर सकते हैं इसके लिए आपको graduation में 50% marks होने चाहिए आपकी उमर 27 से जादा नहीं होनी चाहिए ये one year का course होता है इसके बाद आप as a junior engineer ship पे जॉइन कर सकते हैं और आपको minimum 30,000 की basic salary मिल सकती है और इसके बाद भी आप अगर AC technician है आपको AC maintenance का knowledge है और आप diesel mechanic है आपको engine overhauling और maintenance का knowledge है और आप एक professional diver है और आपको welding और cutting अच्छे से आती है तो आप merchant navy जॉइन कर सकते हैं तो आप मर्चेंट ने भी जॉइन कर सकते हैं क्यादे स्कते हैं झाल झाल